दोस्तों फाइनली एक छोटे से इंतज़ार के बाद हमारे सामने आ गया है हमारा digitek का tripod. तो आज इसकी मैं Unboxing करूंगा। मेरे पास जो पुराना tripod है दोस्तों फोट्रॉन का स्टेडी 450, वो छोटा कॉम्पैक्ट सा है और ज़्यादा उसकी पेलोड कैपेसिटी नहीं है, वो स्मार्टफोन्स के लिए इस्तेमाल हो सकता है। तो मैंने सोचा अगर मैं नया ख़रीद रहा हूँ तो ऐसा ख़रीदूँ जो कि मुझे कई सारे कामों में यूज़ कर पाऊँ। और इसकी पेलोड कैपेसिटी 5 केजी की है जो कि मेंशन किया जाता है, तो कुछ नहीं तो 3-4 केजी तक का आराम से ये पेलोड संभाल लेगा। और उसी के साथ अगर मैं इसके मॉडल की बात करता हूं दोस्तों, Digitek light weight DV tripod DTR 550 LW है। तो चलिए इसकी Unboxing देख लेते हैं, इसके सारे फीचर्स मैं आपको बताऊंगा और एंड में बात करेंगे कि आपके लिए एक बेटर ऑप्शन हो सकता है या नहीं। तो फाइनली हमारा डिलीवर हो गया है दोस्तों digitek का tripod. तो सबसे पहले हम इस कार्डबोर्ड को ओपन कर लेते हैं और बहुत ही जल्दी डिलीवरी इसकी हो गई है। बाकी सारे प्रोडक्ट जो मैंने ऑर्डर किए थे उसकी डिलीवरी अभी हमें नहीं मिल पाई है। सो ये रैप्ड काफ़ी बढ़िया है और इसमें निकल जाता है हमारा Digitek light weight DV tripod DTR 550 LW। और अगर मैं इसके वेट की बात करता हूँ तो लाइट वेट यहाँ पे लिखा गया है, बट मेरे पुराने वाली tripod से जो कि काफ़ी हल्का है और इसकी पेलोड कैपेसिटी भी कम है, तो ये और ज़्यादा लाइट वेट है। यहाँ पे सबसे पहले आपको लिखा मिल जाएगा Digitek light weight DV tripod, model number आपको मिल जाएगा यहाँ पे लिखा हुआ, और यहाँ पे प्रिंटेड है हमारा digitek का DTR 550 LW। और इस साइड में देखेंगे तो इसके सारे फीचर्स हैं, जैसा कि 3 way head with adjustable pan, और उसके नीचे आपको मिल जाएगा स्टेडी रबराइज्ड लेग्स और फिर कन्वीनियंट एक्सेसरीज हुक, और उसके नीचे यहाँ पे देखेंगे बबल हेड है, adjustable horizontal position, multipurpose head with quick release, और उसी के साथ multipurpose head for DV cameras. तो आप समझ सकते हैं कि किसी भी प्रकार का अगर आप इस पर इस्तेमाल करना चाहें, DSLR हो या फिर SLR हो या फिर मिररलेस Camera हो, और मिररलेस तो आप आराम से यूज़ कर पाएंगे। अब उसी हिसाब से यूज़ कीजिएगा, नॉर्मल लेंस का इस्तेमाल करते हैं तब तो आपको किसी भी प्रकार की कोई समस्या नहीं होगी, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा अगर कोई DSLR या Camera भारी होता है तो 1 से 1.5 केजी मैक्स टू मैक्स होता है, उससे ज़्यादा नहीं होता है। बाकी जो आपके होते हैं भारी वो होते हैं लेंसेज। तो इसके अंदर एक आपको और बॉक्स मिल जाता है, ये इसका कैरी केज है, काफ़ी बढ़िया है। अगर आप इसको कहीं पे लेके जाना चाहते हैं कैरी करके तो आप इसको कर देते हैं। चलिए डिब्बे को मैं इसके साइड रख देता हूँ। और यहाँ पे देखिए ये इस प्रकार से ओपन होगा। क्वालिटी की बात करूँ तो क्वालिटी डिसेंट है, कुछ दिन इस्तेमाल करने के बाद ऊपर वाला ये सब मटेरियल ख़राब हो जाएगा, बट फिर भी कौन ज़्यादा इसको इस्तेमाल ही करने वाला है। अब यहाँ पे देखिए फाइनली हमारा tripod हमारी नज़रों के सामने, जो कि रैप्ड है एक पॉलीथीन में। बाकी पैकेजिंग इसकी काफ़ी बढ़िया है, ऊपर से प्रोटेक्ट किया गया था, अंदर से देखिए बहुत ज़्यादा इसमें पैकेजिंग कुछ नहीं की गई है, और ये काफ़ी अच्छी चीज़ है, ना बार बार इसमें परेशानी होती। सो ये मैं आपको इसको ऐसे दिखाता हूँ, बॉल हेड मिल जाता है जिसको आप टिल्ट कर सकते हैं ऊपर नीचे, और ये यहाँ से टाइट भी हो जाएगा आराम से।
इसका माउंट आपको ये मिलता है, देखिए Camera के लिए आप इस पर Camera पे अटैच कर सकते हैं। ये माउंट आपको काफ़ी बढ़िया देखने को मिल जाएगा। और उसी के साथ यहाँ पे एक बबल इंडिकेटर भी दिया हुआ है, जिससे ये आपका कितना एंगल है, क्या लीन है, कैसे है, ये आपको नज़र आएगा। बहुत आपका भारी तो नहीं कह सकते हैं, बट अगर आप इसको कंपेयर करेंगे मेरे उस वाले tripod से तो वो थोड़ा कमज़ोर tripod है, तो वो थोड़ा हल्का होगा इससे। और अगर मैं इसको आपको खोल के दिखाता हूँ तो यहाँ पे ये देखिए, ये ऐसे ओपन होता है। और तकरीबन इसकी लेंथ है 5.5 फीट के आसपास पूरा ओपन करने के बाद। तो अगर आप इसको डीएसएलआर के लिए यूज़ करना चाहते हैं तब तो आपके लिए एक परफेक्ट प्रोडक्ट होगा। तो देखिए ऐसे ये ऊपर भी जा सकता है। और मेरी हाइट है तकरीबन 5.5, यानी इससे ज़्यादा है, मेरी हाइट से भी ज़्यादा है, ये 5.5 से ज़्यादा है। और होगा अगर ये तकरीबन मैं बताऊं आपसे तो 5.8 या 5.9 के आसपास। अगर आप दूर से शूट करेंगे तो इतना आपके लिए तो काफ़ी ज़्यादा है। नीचे इसके एक हुक भी मिल जाएगा आपको देखने के लिए। और सबसे अच्छी बात क्या है कि आप इसको एडजस्ट भी यहाँ से कर सकते हैं। तो देखिए ये और ऊपर हो जाएगा, बस आपको यहाँ पे टाइट कर देना है, तो इसकी लेंथ थोड़ी और बढ़ जाएगी। और बहुत ही ज़्यादा स्टडी है, इसकी क्वालिटी आपको पसंद आएगी। तो यहाँ से ये देखिए हैंडल आप टाइट या लूज़ कर सकते हैं, ऊपर नीचे जाने में प्रॉब्लम नहीं होगी। तो ये रहा आपका tripod, बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही शानदार। और इस साइड से आके आपको इसका एक क्लोज़र लुक दे देता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, और ये पूरा हेड इसका 360 में आप रोटेट कर सकते हैं, टिल्ट या पैन इसको कर सकते हैं। ये देखिए पूरा कंप्लीट इस साइड से ऊपर नीचे, और यहाँ से लूज़ करके आप इसको हटा भी सकते हैं। ये देखिए ये लूज़ करके ऊपर नीचे हो जाएगा। इसी प्रकार से आप इसको लगा सकते हैं। तो आप पोर्ट्रेट वाले शॉट्स भी ले सकते हैं इससे ईज़िली, लैंडस्केप वाले भी शॉट ले सकते हैं। और जैसे ही मैं इसको टाइट कर देता हूँ तो इसका रोटेशन बंद हो जाएगा। अब बात करते हैं अगर दोस्तों इस tripod के बिल्ड क्वालिटी की, तो इसकी बिल्ड क्वालिटी आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाएगी। और फीचर्स तो मैंने आपको सारे दिखा ही दिए हैं कि किस टाइप के इसमें फीचर्स आपको मिलेंगे।
अगर मैं साइड कंपैरिजन करूँ इससे अपने पुराने वाले tripod से, तो ये अभी इसका सिर्फ दो लेग ओपन है और ये इतना बड़ा है। अभी मैं आपको अपना पुराना tripod दिखाता हूँ और इसके देख सकते हैं सारे लेग ओपन हैं, तो इसकी लेंथ इतनी बड़ी है। ये वाला आप देख रहे हैं, ये हमारा ये वाला tripod है, न्यू वाला। इसमें सिर्फ मैंने दो लेग इसके ओपन किए हुए हैं। दोस्तों आपने इसके बेसिकली सारे फीचर्स देख लिए हैं, इसकी अनबॉक्सिंग देख ली और अब आपको आइडिया लग गया होगा कि कैसा है ये tripod. काफ़ी बड़ा है, अगर मैं बताऊं तो अपने कैरी बैग में इसको मैं कैरी करके कहीं लेके आ जा नहीं सकता हूं। इसके लिए मुझे अलग से जो बैग मिला है उसका इस्तेमाल करना पड़ेगा या फिर इसको कहीं पीछे बांध के लेके जाना पड़ेगा अगर मुझे इसके थ्रू शूटिंग करनी है। क्वालिटी की बात करूँ तो क्वालिटी इसकी काफ़ी बढ़िया है, हालांकि ये इसका सब एल्यूमिनियम है, यानी मेटल दिया हुआ है। और उसी के साथ अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पे इसके इन सब पार्ट्स की जो कि फोल्ड होते हैं, तो ये आपके प्लास्टिक के हैं, अच्छी क्वालिटी की प्लास्टिक लग रही है। हालांकि ये अब ये कुछ अगर दिन इस्तेमाल करेंगे तो देखते हैं कि कितने सालों ये चलता है। और वैसे प्लास्टिक का है फिर भी चल जाएगा क्योंकि मुझे ज़्यादा रगड़ यूज़ करना नहीं रहता है। और मेरा ये tripod जब छोटा वाला tripod बहुत दिनों से चल रहा है, तकरीबन दो तीन साल से, तब ये तो आराम से चल जाएगा। अगर मैं इसके प्राइसिंग की आपसे अब बात करता हूँ तो ये मुझे पड़ गया है तकरीबन ट्वेल्व हंड्रेड के आसपास और मैंने इसको परचेज़ किया है ड्यूरिंग सेल्स। अगर आपको भी सेल्स के टाइम में इसको परचेज़ करना है तो आपके लिए एक best value for the money option ये हो सकता है। नॉर्मल जो इसकी प्राइसिंग है दोस्तों वो है फिफ्टीन टू सिक्सटीन हंड्रेड रुपीज़। तो नॉर्मल प्राइसिंग भी इसकी वर्थ है। अगर आप इसके लिए इतना पैसा खर्च करते हैं तो मैं ये कहूँगा कि आप अपना पैसा वेस्ट नहीं करेंगे। काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है, आप इसको चूज़ कर सकते हैं। और अगर ये आप सेल में परचेज़ कर लेते हैं, फॉर एग्जांपल जैसा कि मुझे मिल गया है, तो ये आपको उतने प्राइस पॉइंट में काफ़ी अच्छा मिल जाएगा और best value for the money बन जाता है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा, वीडियो को लाइक भी कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए। मिलते हैं इस अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।